नमस्कार, स्वागत है आपका ABP NEWS में। आपके साथ मैं अखिलेश आनंद हूं। और अभी एक बहुत बड़ी खबर आ रही है, one nation one election के प्रस्ताव को मंजूरी। केंद्रीय कैबिनेट ने प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। शीतकालीन सत्र में बिल लाएगी सरकार। आपको बता दें कि संसद से पास होते ही बन जाएगा कानून। तो रामनाथ कोविंद कमेटी का यह प्रस्ताव मंजूर कर लिया गया है। एक देश एक चुनाव पर चर्चा होगी। समाज के सभी वर्गों से राय मांगी जाएगी। पहले फेज में लोकसभा विधानसभा के चुनाव साथ होंगे और जानकारी यह मिल रही है कि दूसरे फेज में स्थानीय निकाय चुनाव साथ में होंगे। शीतकालीन सत्र में बिल लाने वाली है सरकार, तो संसद से पास होते ही यह कानून बन जाएगा। तो अभी की बड़ी खबर आपको बता दें, one nation one election की जो बात कही जा रही थी उस दिशा में एक बड़ा कदम। एक देश एक चुनाव पर चर्चा होगी, यह अश्विनी वैष्णव की तरफ से बात कही गई है।
एन डी ए सरकार की कैबिनेट ने आज सर्वसम्मति से सर इन रिकमेंडेशंस को एक्सेप्ट किया और इसका इम्प्लीमेंटेशन दो फेजेस में होगा, जैसा कि कमेटी के रिकमेंडेशंस में है। फर्स्ट फेज में लोकसभा और असेंबलीज के इलेक्शंस को साइमल्टेनियस कराने का प्रयास होगा और उसके सेकंड फेज में लोकल बॉडी इलेक्शन से जो है ग्राम पंचायत, जिला पंचायत, ब्लॉक में पंचायत समिति और जितने भी अर्बन लोकल बॉडीज़ हैं, चाहे म्यूनिसिपैलिटीज़ हो, चाहे म्यूनिसिपल कमिटीज़ हो, चाहे म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन हो, उन सब के लोकल बॉडी इलेक्शंस को within hundred days of general elections में करवाना, जिससे कि एक बार में सारे इलेक्शन का प्रोसेस कंप्लीट हो और फिर पाँच साल तक सब के सब मेहनत करके देश के निर्माण में लगे।
आइए इस खबर पर कुछ और विस्तार से जानकारी लेते हैं। आपको सीधे मैं लिए चलता हूं, हमारी पॉलिटिकल एडिटर मेघा प्रसाद इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुकी हैं। मेघा, ये जो प्रस्ताव को मंजूरी मिली है, सबसे पहले तो विस्तार से जरा बताइए कि इसमें किन बातों का और उल्लेख है और क्या जानकारी आपको मिल पा रही है।
देखिए, अभी तो प्रपोजल हमारे हाथ लगी नहीं है। वो प्रपोजल जब तक उसकी डिटेल्स नहीं पता चलेंगे, हमें इतना ही बताया गया है जो अनाउंसमेंट हुआ है कैबिनेट में आज कि मंजूरी दे दी गई है one nation one election को। अब one nation one election कोई नया कॉन्सेप्ट नहीं, नई बात नहीं है। पिछले दस साल से सरकार कई बार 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 प्रधानमंत्री खुद इस बारे में बात कर रहे हैं कि one nation one election होना चाहिए, उससे बहुत समय बचेगा, पैसा बचेगा, रिसोर्स बचेगा और ब्यूरोक्रेसी का समय बचेगा बचेगा। इसीलिए वो चाहते हैं कि one nation one election हो।
हर सारी चीज़ों को स्मूदन आउट करने के लिए one nation one election का कॉन्सेप्ट जो लेकर आई है, आज निर्णय जो हुआ है कैबिनेट में मंजूरी दे दी गई है इस प्रपोजल को। अब ये कहा जा रहा है ये कहा जा रहा है कि आगे आने वाले पार्लियामेंट के सेशन में, जो कि शीतकाल का सत्र होगा, विंटर सेशन होगा नवंबर दिसंबर में इस साल में दो हज़ार चौबीस में, उसमें शायद ये बिल को लाया जाए संसद में, उसे पास कराने की कोशिश की जाए। तो अभी तक जो जानकारी मिल रही है उसके हिसाब से इतनी ही इंफॉर्मेशन है। उसके आगे इस पूरे प्रपोजल के अंदर क्या डिटेल्स हैं वो जब कागज़ मिलेगी जब ही पता चलेगा। लेकिन उसके साथ ही आपको ये बता दिया जाए कि दो अलग अलग इसमें एस्पेक्ट्स हैं जिस पर हमें ध्यान देना ज़रूरी है। पहला कि एन डी ए के जो घटक दल हैं, जे डी यू है और टी डी पी है, ये जो दो बड़े घटक दल हैं, इनका क्या स्टैंड है one nation one election पर। तो मैं आपको याद दिलाना चाहती हूँ कि जे डी यू ने इन प्रिंसिपल बहुत पहले ही सपोर्ट कर दिया था। एक स्टेटमेंट उन्होंने जारी करी थी, उस स्टेटमेंट में उन्होंने कहा था कि इन प्रिंसिपल उन्हें कोई परेशानी नहीं है one nation one election के पूरे डिसीजन पर।
जी हम्म
टी डी पी ने भी कभी भी विरोध इस तरीके से बाहर आकर नहीं किया, मुखर तरीके से कभी भी विरोध नहीं किया।
जी
तो सरकार एन डी ए अलायंस की जब बात करेंगे तो वो अग्रीमेंट, वो सहमति है एन डी ए अलायंस में।
जी
दूसरी तरफ जैसे आपने कांग्रेस का बयान अभी सुना, खड़गे जी कहते हैं ये प्रैक्टिकल नहीं है, ये हो नहीं सकता, दिक्कत होगी इससे।
जी जी जी
और कुछ लोग ये कह रहे हैं कि ये अपने ही लाला लैंड में रहती है सरकार और ये कुछ भी ऐसी चीज करने की कोशिश कर रही है जो हो नहीं सकता है।
ठीक है मेघा, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद इस पूरी जानकारी के लिए आपका। दरअसल एक देश एक चुनाव का प्रस्ताव मंजूर होने पर खड़गे साहब का बयान भी सामने आ गया है कि एक देश एक चुनाव प्रैक्टिकल नहीं है। यह बात कही गई मल्लिकार्जुन खड़गे की तरफ से। एक देश एक चुनाव चलने वाला नहीं है, यह बात भी कही गई है। यह मुद्दे को भटकाने के लिए है, ये कह रहे हैं मल्लिकार्जुन खड़गे। तो one nation one election की जो बात कही जा रही है उस पर उनका यह कहना मल्लिकार्जुन खड़गे का कि यह मुद्दे को भटकाने के लिए है और एक देश एक चुनाव चलने वाला नहीं है।
देखिए, ये प्रैक्टिकल नहीं है और ये चलने वाला नहीं है। ये सिर्फ चुनाव जब आते कोई ना कोई कुछ मुद्दा नहीं मिल रहा उनको, ऐसी चीजें बात करने के लिए, इश्यू को डाइवर्ट करने के लिए वो बात करते हैं और इसीलिए और पूरे देश के लोग कोई मानने वाले भी नहीं हैं।
तो सियासत किस तरह की हो रही है तो आपने देखा, लेकिन इसमें क्या कुछ खास है जब one nation one election की बात कही जा रही है? समझते हैं अपने सहयोगी नीरज पांडे से, हमारे साथ इस वक्त जुड़ चुके हैं। नीरज, कौन सी खास बात इसमें नजर आ रही है? कोविंद कमेटी ने जो प्रस्ताव दिया और जिसको लेकर कहा जा रहा है कि अब उसको मंजूरी मिल गई है।
देखिए, इसमें दो सबसे महत्वपूर्ण बातें हैं। एक तो पहला ये कि कैबिनेट ने इस प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है, लेकिन अभी पूरी तरह से आप कहें तो ये कानून लागू होने में भी थोड़ा समय लगेगा। उसके पीछे का तर्क ये है कि केंद्र सरकार के मंत्री अश्विनी वैष्णव ने खुद कहा कि अब इस रिपोर्ट को जो कैबिनेट ने मंजूरी दी है इसको आम लोगों के बीच में ले जाया जाए नहीं, यानी कि बहुत सारी ऐसी संस्थाओं के बीच में चर्चा की जाएगी, बहुत सारे जो स्टेक होल्डर्स हैं इस देश में, तमाम शिक्षाविद हैं, कानूनविद हैं, उन सब के बीच में ले जाया जाएगा और इस जो ड्राफ्ट है, जो जो रिपोर्ट है, इस रिपोर्ट पर सबका ओपिनियन लिया जाएगा और उसके बाद ये तय किया जाएगा कि क्या इसमें लीगलिटीज में क्या कुछ कहीं और कोई कमी है क्या, और उसके बाद फिर ये पार्लियामेंट में ले जाया जाएगा, जहां पर पार्लियामेंट में इसे पेश किया जाएगा और पार्लियामेंट में पेश करने के बाद एक कानून का ये रूप ले लेगा।
जी
एक चीज। दूसरी चीज उन्होंने कहा है कि ये जो पूरा प्रोसेस होगा वो दो फेज में होगा।
ठीक है, हाँ
पहला फेज होगा जो लोकसभा चुनाव और विधानसभा चुनाव का होगा, और दूसरा फेज जो होगा वो दूसरे फेज में यानी कि सौ दिन के अंदर, यानी लोकसभा विधानसभा चुनाव एक साथ जब करा लिए जाएंगे तो उसके सौ दिन के अंदर लोकल बॉडीज, ग्राम पंचायत, जिला पंचायत, इन सब के एक साथ चुनाव कराए जाएंगे।
जी जी बिल्कुल, तो इन दोनों के बीच एक अंतराल रहेगा, दो फेज में यह किया जाएगा।
और ये प्रोसेस मुझे लगता है कि दोनों।
बहुत बहुत शुक्रिया नीरज इस पूरी जानकारी के लिए आपका। और अब बात कर लेते हैं हरियाणा विधानसभा चुनाव की।
राहुल गांधी का अपमान, जबरदस्त घमासान। दिल्ली से हैदराबाद, हेट स्पीच पर फसाद। हरियाणा में कांग्रेस की जीत वाली गारंटी। कांग्रेस का घोषणा पत्र, फोकस किस पर?
हरियाणा के लिए कांग्रेस के सात वादे और पक्के इरादे क्या विधानसभा चुनाव में जीत की राह आसान बनाएंगे? कांग्रेस की गारंटी क्या बीजेपी को सत्ता की हैट्रिक लगाने से रोक पाएगी? और क्या बीजेपी का संकल्प पत्र हरियाणा में जीत का मजबूत विकल्प बनेगा? इस खबर की विस्तार से हम बात करने वाले हैं। साथ ही हेट स्पीच पर घमासान की भी बात होगी जो दिल्ली से हैदराबाद और बिहार से महाराष्ट्र तक मचा है। राहुल गांधी पर बीजेपी नेताओं के विवादित बोल सियासत में बेहद गर्म है। इन दोनों ही खबरों के हर पहलू को हम आपको समझाएंगे और जो संवाददाता आप तक ये पूरी सूचना पहुंचाने वाले हैं उनसे मैं आपका परिचय भी करवा दूं। रविकांत इस वक्त दिल्ली से मेरे साथ मौजूद हैं और नीरज पांडे भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उनसे भी हम बातचीत करेंगे। अंकित गुप्ता भी आपको स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं, उनके पास भी मैं आपको लिए चलूंगा। अपने तमाम सहयोगियों से विस्तार में पूरी जानकारी हम लें उससे पहले अभी की बड़ी खबर, हरियाणा विधानसभा चुनाव से जुड़ी ये बड़ी खबर है। हरियाणा के लिए कांग्रेस ने जारी कर दी है सात गारंटी। महिलाओं को हर महीने दो हजार रुपए मिलेंगे, पुरानी पेंशन बहाल होगी। मल्लिकार्जुन खड़गे ने यह भी कहा कि एम एस पी की कानूनी गारंटी देंगे। और सबसे प्रमुख बात जिसका जिक्र पिछले काफी दिनों से सियासी गलियारे में है, जातिगत जनगणना, वो भी मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि हम जातिगत जनगणना भी करवाएंगे।
तो इसमें कई और बातों का भी जिक्र है, जिसमें प्रमुख तौर पर जो चीजें हैं वो हम आपको बता रहे हैं। सात गारंटी, उनमें महिलाओं को हर महीने दो हजार रुपए देने की बात है, पुरानी पेंशन बहाली की बात है, एम एस पी की कानूनी गारंटी देने की बात भी कही गई है।
हमारे सात पॉइंट जो है, वायदे जो है, इसको हम खासकर सात वर्ग में इसका बंटवारा किया है। महिलाओं को शक्ति हर महीने दो हजार रुपये देने का हम वायदा कर रहे हैं। जैसा कि बुढ़ापा पेंशन है, दिव्यांग पेंशन है, विधवा पेंशन है और ओल्ड पेंशन स्कीम।
आइए मैं आपको लिए चलता हूं, रविकांत भी हमारे साथ मौजूद हैं। रविकांत, ये जो कांग्रेस की गारंटी नजर आ रही है, इस पर हम बात करना चाह रहे थे और जिस तरह की चीजें इसमें देखने को मिली हैं, क्या आपको लगता है कि चुनाव में मास्टर स्ट्रोक बन सकता है कांग्रेस के लिए?
देखिए, इसमें आ, कम से कम आ, कांग्रेस ने सभी वर्गों का ख्याल रखने की कोशिश की है, सबको लुभाने की कोशिश की है। महिलाओं के लिए दो हज़ार रुपये देने की बात कही गई है जो अट्ठारह से साठ के होंगे। युवाओं के लिए दो लाख नौकरियों को देने की बात कही गई है, जो सरकारी रिक्त पद खाली पड़े हैं उनको भरने की बात की गई है। एम एस पी की गारंटी की बात करके किसानों को लुभाया गया है। उसी तरीके से ओल्ड पेंशन स्कीम की बात करके जो कर्मचारी वर्ग है उनको खुश करने की बात की गई है। दिव्यांगों को छह हज़ार रुपये हर महीने पेंशन मिलेगी। जो बुजुर्ग हैं उनको बुढ़ापा पेंशन छह हज़ार रुपये दिया जाएगा। इस तरीके से जो तमाम वर्ग हैं उनको खुश करने की कोशिश की गई है। विधवा पेंशन भी दी गई है छह हज़ार रुपये। तो जो पूरा सातों का स्ट्रक्चर है, खासतौर से उन्होंने युवाओं में जिस तरीके से नशे की आदत पड़ रही है उसको भी एक तरीके से चेक एंड बैलेंस करने की कोशिश की है कि हम हरियाणा को नशा मुक्त बनाएंगे। तो इस तरीके से हर तरीके का जो वर्ग है उसको लुभाने की कोशिश की गई है। नशा मुक्ति को लेकर के जो पेरेंट वर्ग है उनको एक ब्लैंकेट तरीके से अगर देखा जाए तो पूरे हरियाणा में जो ये समस्या है उसको एड्रेस करने की कोशिश की गई है। तो जितनी भी सात स्कीमें हैं इसको अगर देखें तो अलग अलग स्कीम अलग अलग वर्गों को कैटर करती है।
जी हम्म बिल्कुल, तो हर तबके को टारगेट किया गया है, हर वर्ग का वोट कैसे आए इस चीज को देखा देखने की कोशिश की गई है।
इस लिहाज से कोशिश पूरी है कि।
हरियाणा के लिए दरअसल बीजेपी का भी संकल्प पत्र आने वाला है। सुबह दस बजे, जो हमें जानकारी मिल रही है, सुबह दस बजे संकल्प पत्र जारी किया जाएगा। बीजेपी अध्यक्ष जे पी नड्डा ही जारी करने वाले हैं संकल्प पत्र। तो इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, हरियाणा के लिए बीजेपी का संकल्प पत्र कल आएगा। सुबह दस बजे का वक्त, जो जानकारी हमें मिली है, संकल्प पत्र जारी किया जाएगा, उसका ऐलान किया जाएगा और खुद पार्टी के अध्यक्ष जे पी नड्डा इस मौके पर मौजूद रहेंगे।
तो सुबह दस बजे ये जो संकल्प पत्र जारी किया जाएगा, इसमें क्या बातें होंगी, इस पर हम सभी की निगाहें बनी हुई हैं। एक बार फिर से मैं आपको नीरज पांडे के पास लिए चलता हूं। नीरज, बाकी क्या चीजें रहेंगी वो तो देखना महत्वपूर्ण होगा ही, लेकिन कांग्रेस की तरफ से जो कह दिया गया, मुझे लगता है इसका काउंटर भी इसमें नजर आ सकता है।
निश्चित रूप में अखिलेश, कांग्रेस ने जो बातें कही उसका काउंटर भारतीय जनता पार्टी लाने की कोशिश करेगी, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी को भी मालूम है कि हरियाणा में किसानों का जो मुद्दा है बहुत महत्वपूर्ण मुद्दा है। किसान और आम लोगों की भलाई के लिए जो कांग्रेस ने बातें रखी हैं उस पर काउंटर अगर वो नहीं लाते हैं तो वो कहीं ना कहीं कमजोर पड़ेंगे। और कल सुबह दस बजे पत्रकारों को आमंत्रित किया गया है रोहतक कार्यालय में, जहाँ पर भाजपा के अध्यक्ष जे पी नड्डा अपना मैनिफेस्टो या ये कहें कि वो संकल्प पत्र, चूंकि भाजपा अपने जो मैनिफेस्टो को संकल्प पत्र कहती है, संकल्प पत्र लॉन्च करेंगे और संकल्प पत्र की जो खास बातें होंगी वो हम लोग को जो जानकारी है उसके अनुसार एम एस पी की फुल गारंटी की बात भारतीय जनता पार्टी इस पे लाने वाली है। किसानों की वेलफेयर की कई बातें उस पर जोड़ने वाली, यूथ के लिए और खासकर महिलाओं के लिए। जैसे आप देखिए कई राज्यों में सुभद्रा योजना के नाम से भारतीय जनता पार्टी ने अपने राज्यों में स्कीम्स लॉन्च की, जिसमें सुभद्रा योजना के तहत महिलाओं को आर्थिक मदद दी जा रही है।
हम्म
लाडली योजना के तहत मध्य प्रदेश में लाडली योजना बहुत महत्वपूर्ण रही है और वो बहुत ज़्यादा चर्चित रही है। ऐसी कुछ योजना महिलाओं और लड़कियों के लिए भी हरियाणा में भारतीय जनता पार्टी अनाउंस कर सकती है। लेकिन चूंकि अभी समय है, चौबीस घंटे का लगभग समय है, कल सुबह लॉन्च करेंगे तो तब देखेंगे ऑफिशियल क्या है।
जी
लेकिन महिलाओं, किसानों और यूथ के लिए खास प्रयोजन रखने वाले हैं मैनिफेस्टो में।
जी
जी अखिलेश।
ठीक है नीरज, आप जुड़े रहिए हमारे साथ। दरअसल हरियाणा की सियासत में जुबानी जंग भी देखने को मिल रही है और जुबानी जंग बहुत तेज भी हो गई। सी एम नायब सैनी का कांग्रेस पर हमला सामने आया। उन्होंने ये कहा कि सपना देख रही है कांग्रेस, बी जे पी की ऐतिहासिक जीत होगी, ये दावा किया गया है सी एम की तरफ से। नायब सिंह सैनी ने यह बात कही है। तो दोनों तरफ से वार पलटवार का सिलसिला जारी है और एक मनोवैज्ञानिक बढ़त लेने की कोशिश भी की जा रही है इस तरीके के बयान देकर।
इनका तो सुपड़ा साफ होने वाला है। ये भ्रष्टाचार की दलदल में फंसे हुए, ये तो दामाद को खुश करने के में लग जाते हैं। ये लोगों को नहीं खुश करते, दामाद को खुश करते।
तो सी एम सैनी का बयान आपने सुना किस तरीके से वो कह रहे थे कि एक बार फिर से बी जे पी की सरकार बनेगी। जाहिर तौर पर वो ये नहीं कहेंगे कि वहां पर कुछ नहीं होने वाला है, बी जे पी का फायदा, तो उसी लाइन पर उनका ये बयान सुनने को मिला है। और राजनीति में ये बातें कई बार जानबूझकर इस लिहाज से कही जाती हैं, चूंकि मनोवैज्ञानिक बढ़त लेने की भी कोशिश की जाती है। कांग्रेस भी कई बयान दे रही है, बी जे पी के नेता भी बयान दे रहे हैं, वो तमाम बयान हम आपको सुनवा भी रहे हैं। अब अगली खबर, राहुल के खिलाफ विवादित बोल पर सियासत गर्म है। रवनीत सिंह बिट्टू के बयान पर कांग्रेस गुस्से में है। दिल्ली में आज यूथ कांग्रेस का बड़ा प्रदर्शन देखने को मिला है। बी जे पी मुख्यालय पर यूथ कांग्रेस के प्रदर्शन की कोशिश हुई। हैदराबाद और पटना में भी सड़कों पर उतरे कांग्रेस के नेता।
तो रवनीत सिंह बिट्टू ने जो बयान दिया था, आतंकवादी नंबर वन कह दिया था राहुल गांधी को, उसको लेकर कांग्रेस के नेता कार्यकर्ता गुस्से में हैं, आक्रोशित हैं और उसी की बानगी सड़क पर देखने को मिली है। ये राजधानी दिल्ली की तस्वीर, आज जब प्रदर्शन हुआ था उस दौरान आपने देखा था कैसे वहां पर बड़ी संख्या में कांग्रेस के कार्यकर्ता जमा हो गए थे। वो जाना चाहते थे बीजेपी के मुख्यालय तक, लेकिन लगभग आधा किलोमीटर दूर उन्हें रोक दिया गया था बैरिकेडिंग के जरिए। वहीं हैदराबाद की सड़क पर भी कांग्रेस के कार्यकर्ता उतरे। बिहार की राजधानी पटना में भी आज प्रदर्शन करते हुए नजर आए कांग्रेसी। तो हाल के दिनों में बीजेपी के कुछ नेताओं ने जो बयान दिए हैं राहुल गांधी को लेकर, उसे लेकर जबरदस्त नाराजगी। मेरे साथ अंकित गुप्ता भी इस वक्त मौजूद हैं। अंकित, दिल्ली में जब यह प्रदर्शन हो रहा था उस दौरान आप वहां पर मौजूद थे, आप खुद देख रहे थे क्या कुछ चल रहा है। बीजेपी का जो मुख्यालय है वहां तक पहुंचने की कोशिश कर रहे थे ये प्रदर्शनकारी, और क्या कुछ आज दिन में देखा आपने उस दौरान?
अखिलेश देखिए, कांग्रेस सिर्फ दिल्ली में ही नहीं बल्कि देश के तमाम राज्यों में, अलग अलग शहरों में सड़कों पर उसके कार्यकर्ता उतरे हैं। क्यों? क्योंकि उनका यह कहना है कि गांधी परिवार का, राहुल गांधी का अपमान किया जा रहा है और अब वो जो है सिर्फ सांसद ही नहीं है, सिर्फ गांधी परिवार के सदस्य नहीं है, बल्कि नेता प्रतिपक्ष भी है। उसके बावजूद बीजेपी के तमाम नेता उनका अपमान कर रहे हैं। लेकिन जो सबसे ज्यादा नाराजगी नजर आई है वो रवनीत सिंह बिट्टू, जो कि जो है पहले कांग्रेस में हुआ करते थे और अभी केंद्र सरकार में रे, रेल राज्य मंत्री हैं, उनके बयान को लेकर के थी। लेकिन उसी के बाद में जैसे ही वो प्रदर्शन हुआ है, वहां पर कांग्रेस के तमाम नेता और कार्यकर्ता जुटे, उन्होंने प्रदर्शन किया, पुलिस ने उनको एहतियातन हिरासत में लिया, प्रदर्शन खत्म हुआ, लेकिन बात नहीं खत्म हुई है, राजनीति उससे आगे बढ़ी। कैसे? रवनीत सिंह बिट्टू का बयान सामने आता है और वो ये कहते हैं कि राहुल गांधी को उन्होंने आतंकी की तुलना कैसे क्यों की थी। उन्होंने बाकायदा जिक्र कर दिया कि पतवंत सिंह पन्नू जो खुद एक आतंकी है, भगौड़ा है, जिसके खिलाफ जो देश में
बिल्कुल सही कह रहे हैं अंकित, बिल्कुल ये बड़ी खबर भी आज सामने आई है। कांग्रेस के प्रदर्शन पर रवनीत बिट्टू का भी पलटवार सामने आ गया। राहुल की बातों का समर्थन आतंकी पन्नू करता है, पन्नू और राहुल एक ही बात करते हैं, ये बात कही रवनीत बिट्टू ने। यानी जिस तरीके का प्रदर्शन हो रहा है, उनका विरोध हो रहा है, उससे वो किस बैकफुट पर नहीं आए हैं, बल्कि और ज्यादा आगे बढ़कर अब वो बिल्कुल फ्रंट फुट पर खेल रहे हैं। राहुल देश नहीं बल्कि पन्नू के साथ खड़े हैं, ये तक कह दिया रवनीत बिट्टू ने। पन्नू और राहुल एक ही बात करते हैं।
जब पन्नू और राहुल गांधी एक दूसरे की बात एक दूसरे को एंडोर्स कर रहे हैं, इस एक एक दूसरे की वाह वाह कर रहे हैं, तो और क्या होगा जी? और उसे कहा क्या कहा जाएगा ये बताओ भी। राहुल जी पन्नू वाली बात बोल रहे हैं, पन्नू जी राहुल वाली बात बोल रहे हैं, तो इसमें फर्क कहां रह जाता है? खड़गे साहब, ये बात पे आप अपनी स्थिति और कांग्रेस पार्टी स्पष्ट करे।
अंकित, ये जो विरोध हो रहा है कांग्रेस की तरफ से, प्रदर्शन वगैरह देखने को मिला है, इससे ऐसा नहीं कि बैकफुट पर आ गए और रवनीत बिट्टू, आप देख रहे हैं किस तरीके के बयान और वो दे रहे हैं, बिल्कुल और ज्यादा एग्रेसिव मूड में दिखे।
बिल्कुल, और उन्होंने एक तरह से अपने जो पुराने बयान को जस्टिफाई कर दिया। उन्होंने अपने पुराने बयान में जो कहा था उसी से बात आगे बढ़ाते हुए कि उन्होंने ऐसा क्यों कहा था, आतंकी ऐसे शब्दों का इस्तेमाल क्यों किया था, उनके सिंपैथाइजर ऐसे शब्दों का इस्तेमाल क्यों किया था, उन्होंने सीधा मामला जोड़ दिया पन्नू से। क्योंकि राहुल गांधी भी हाल ही में जब यू एस के दौरे पर गए थे, उन्होंने जो बयान दिए थे उसका जो पतवंत सिंह पन्नू है जो कि आतंकी है उसने समर्थन किया था और उसी का आधार बना लिया रवनीत बिट्टू ने। उन्होंने कहा कि मेरे खिलाफ प्रदर्शन किया जा रहा है, इससे बेहतर यह होता कि कांग्रेस के नेता अगर विरोध ही करना था, पतवंत सिंह पन्नू ने जब राहुल गांधी के बयान को अपने पक्ष में बताते हुए यह कहा कि हां वाकई में देश में माहौल खराब है, तो पतवंत सिंह पन्नू के बयान का विरोध करना चाहिए था कांग्रेस के नेताओं को, जो कि नहीं किया गया।
जी हम्म जी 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 ठीक है, बिल्कुल बात खत्म नहीं हुई है, बात निकली है तो दूर तक जाती हुई नजर आ रही है।
यानी कि बात खत्म नहीं हुई है, बात बढ़ रही है। जी।
बहुत बहुत शुक्रिया अंकित इस पूरी जानकारी के लिए आपका। रविकांत आपका भी धन्यवाद और नीरज पांडे भी हमारे साथ जुड़े हुए थे, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। एक बड़ी खबर आ रही है चुनाव से जुड़ी हुई। जम्मू कश्मीर में दोपहर तीन बजे तक करीब इक्यावन फीसद मतदान हुआ है और सबसे ज्यादा किश्तवाड़ में जो जानकारी हमें मिल रही है सेवेंटी परसेंट वोटिंग हुई। पुलवामा में सबसे कम सैंतीस फीसद मतदान की सूचना है।
मेरे साथ इल्तिजा मुफ्ती हैं जो अनंतनाग की बिजबिहारा सीट से उम्मीदवार हैं। वोटिंग के दिन तमाम मतदान केंद्रों पर आप जा रही हैं और पहली बार आपने खुद के लिए वोट किया है, तो ये
वो आपने अज्यूम कर लिया, बट वो सही है, अपने लिए ही वोट किया।
तो ये एक्सपीरियंस कैसा है? और मैम, और वोटिंग प्रतिशत काफी अच्छा अब तक देखने को मिला है, आप भी इलाके में घूम रही हैं, कैसा एक्सपीरियंस है?
जी, It's a good experience. हमारे नौजवान, बुजुर्ग, लेडीज, खवातीन, लड़कियां, they're all coming out to vote and I think it's a great it's a great thing.
और अगर हम देखें पूरे चुनाव में कि किन किन मुद्दों पर आपने वोट डाला, क्योंकि ये आपके परिवार की सीट है, लेकिन क्या इसकी वजह से आपकी जिम्मेदारी जिम्मेदारी ज्यादा है, क्या आप इसकी वजह से प्रेशर में?
परिवार की सीट, तभी मैं गोदी मीडिया से बात नहीं करती हूँ, क्योंकि यहाँ जो चार बार कंसेक्यूटिवली जीते वो वीरी साहब हैं, वो मुफ्ती नहीं है।
नमस्कार, मैं हूं दबांग। हिंदुस्तान शिखर समागम में आपका स्वागत है। हम हैं उत्तराखंड में और आज हम बात कर रहे हैं उत्तराखंड की उन्नति का नया नाम उत्तराखंड, और इस पर सवाल हैं जिनका जवाब देने के लिए हमारे साथ बेहद खास मेहमान उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी, आपका स्वागत है।
जी धन्यवाद देवांग जी।
आपको एक तरीके आपको एक तरीके से बिलेटेड बर्थडे, आपका जन्मदिन था कल, मेरे ख्याल से तालियां बजा के आप लोग तरीके से उनको बधाई दे सकते हैं।
जी आपका धन्यवाद, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
एक तरीके से नया नाम उत्तराखंड का अगर हम बात करें तो एक फील्ड है जहां आपने बहुत लीड ले रखी है, वो है यूसीसी का मामला, समान नागरिक संहिता वाला मामला। इसमें एक ये कहा जा रहा है और हाल ही में बीजेपी के एक वरिष्ठ मंत्री ने प्रेस से जब बातचीत की तो ब्रीफिंग में उन्होंने बताया कि किस तरीके से यहाँ का जो कानून है वो किसी कोर्ट में चैलेंज नहीं हुआ है। समितियाँ बन गई हैं पांच राज्यों में। आ, कहाँ मामला अटक रहा है, देर क्यों लग रही है, विस्तार से अगर आप बताना चाहें कि आप कर क्या रहे हैं, किस तरह की तैयारी करना कर रहे हैं।
देखिए दिव्यांग जी, ये समान नागरिक संहिता ये हमारा दो हज़ार बाईस में जब विधानसभा का आम चुनाव हुआ था, उस आम चुनाव का हमारा ये प्रमुख मुद्दा था और हमने उत्तराखंड की देवतुल्य जनता के समक्ष ये आ, संकल्प रखा था कि नई सरकार का गठन होगा तो हम सबसे पहले समान नागरिक संहिता आ, का विधेयक लाएंगे और उस पर उसको लागू करेंगे। और उसके लिए हमने पूरी प्रक्रिया जो होती है प्रक्रिया अपनाई और एक समिति का गठन किया। रंजना प्रकाश देसाई जी की अध्यक्षता में उस कमेटी ने सारा काम करने के बाद हमको अपनी रिपोर्ट सौंपी और रिपोर्ट सौंपने के बाद हम विधेयक लेकर आए। विधेयक पारित हो गया, राष्ट्रपति महोदय की भी हमको उसमें मंजूरी मिल गई है, उनका भी अनुमोदन मिल गया है। और अब उसको लागू करने की दिशा में अब केवल विधेयक पारित करने तक ही हम सीमित नहीं हैं, हम उसको लागू कर रहे हैं। उसमें जो है सूचना प्रौद्योगिकी का, टेक्नोलॉजी का और सभी विभागों का, चूँकि एक बहुत बड़ा काम है और उससे बहुत सरलीकरण भी होने वाला है, तो सब विभागों की लगातार कार्रवाई चल रही है, लगातार कसरत हो रही है, उसमें काम चल रहा है। और हमने समय सीमा तय की है कि नौ नवंबर जो हमारे राज्य स्थापना दिवस है उससे पहले हम उसको लागू कर लेंगे।
एक बड़ी चर्चा है जनसांख्यिकी बदलाव में, डेमोग्राफिक चेंज में, इसको आप कितनी गंभीर चुनौती मानते हैं और इसकी वजह आप क्या मानते हैं?
देखिए, एक बात <clears throat> आप हमेशा सुनते होंगे कि हम हमेशा ये कहते हैं कि उत्तराखंड का जो देवभूमि का मूल स्वरूप है वो मूल स्वरूप किसी भी कीमत पर हम बिगड़ने नहीं देंगे। इसीलिए हम यहाँ पर धर्मांतरण का सख्त कानून लेकर आए और धर्मांतरण के साथ साथ हमने जो है यहाँ पर लैंड जिहाद जो बहुत बड़ी बहुत बड़े एरिया में था, लगभग पाँच हज़ार एकड़ ज़मीन हमने उससे अतिक्रमण से मुक्त करवाई है। और अभी अभी हम दंगा रोधी कानून भी लेकर आए हैं। कुछ लोग यहाँ पर आ, तमाम प्रकार से लोगों को, इस प्रकार के लोगों को बसाना उन्होंने प्रारंभ कर दिया, जिससे कि यहाँ पर एक डेमोग्राफिक चेंज होने लगा। और उत्तराखंड का मूल स्वरूप इसके लिए कदापि जो है अपनी सहमति नहीं देता है। यहाँ पर बिल्कुल भी जो है इसको नहीं स्वीकार किया जा सकता है। इसलिए हमने कहा है कि हम इस पर जो है जो हमारा अतिक्रमण हटाने वाला जो अभियान है वह भी चलेगा और इसके साथ साथ हम जो वेरिफिकेशन ड्राइव है, वो वेरिफिकेशन ड्राइव को भी और सख्ती से हम चलाएंगे।
पर यूसीसी का मामला है और ये जो मामला है, क्या ऐसा नहीं आपको लगता कि इसकी वजह से कहीं ना कहीं आपके राज्य की छवि, राज्य सरकार की छवि ख़ास तौर पर ऐसी बन रही है कि ये आ, मुस्लिम विरोधी राज्य सरकार है?
ये देखिए, बिल्कुल भी ऐसा कोई नहीं कह सकता। जैसे मैं एक अतिक्रमण की अगर बात करूं आपसे, तो इतना बड़ा ये सभागार है, इसमें इतने लगभग हजारों लोगों के लगभग लोग यहाँ पर हैं, सैकड़ों लोग हैं, तो कोई भी ये सही नहीं मानेगा कि कहीं पर अतिक्रमण कौन, इंक्रोचमेंट को कौन सही मानेगा। मुझे लगता है कोई मानता है क्या? आप लोग मानेंगे क्या इंक्रोचमेंट को सही? कोई नहीं मानता जी। सबने कहा कि नहीं अच्छा काम हो रहा है।
यहाँ देश भर के लोग इस कार्यक्रम को देख रहे हैं। क्या जो यहाँ बाहर के लोग, राज्य के बाहर के लोग जो थोड़ी ज़मीन ले पाते थे, क्या आप ऐसा कानून सोच रहे हैं कि अब वो ज़मीन नहीं ले पाएंगे?
नहीं, देखिए उसमें <clears throat> अलग अलग मत हमारे यहाँ पर आए हैं। बहुत बार आ, बहुत लोगों ने एक लैंड बैंक यहाँ पर बना लिया, भू माफिया या मैं उनको लैंड माफिया भी कहता हूँ, वो हमने उसको रोका है अभी। और ये राज्य की ज़रूरत है। देखिए यहाँ पर हम बड़े एरिया में यहाँ पर अभी जो हमारे यहाँ पर डेस्टिनेशन उत्तराखंड हमने पिछले वर्ष कार्यक्रम किया था, माननीय प्रधानमंत्री जी आए थे और तीन लाख चौवन हज़ार करोड़ के लोगों ने हमारे साथ एम ओ यू किए हैं। और हरिद्वार में, देहरादून में, ऊधम सिंह नगर में, इन स्थानों पर बड़ा हमारा जो है आज इंडस्ट्री आ रही है, निवेश आ रहा है और हम पहाड़ों की तरफ भी निवेश ले जा रहे हैं। टूरिज्म के क्षेत्र में, एडवेंचर के क्षेत्र में, राफ्टिंग के क्षेत्र में, अनेक आयुष वेलनेस, सभी क्षेत्रों में। तो हमारे सबके लिए जो है दरवाजे खुले हुए हैं। लेकिन यहाँ पर आप व्यापार करिए, यहाँ उद्योग लगाइए, अन्य काम करिए, लोगों को रोजगार दीजिए, उसके लिए खुला हुआ है। लेकिन यहाँ पर केवल कुछ ज़मीनें जो है आपने पहले कृषि प्रयोजन के लिए खरीद ली, उसके बाद उसमें एक सौ तैंतालीस करवा दी या कुछ कर दिया, अवैध कॉलोनियाँ बसा दी, बड़े बड़े अपराधियों को लाकर बसा दिया, डेमोग्राफिक चेंज करवा दिया। ये उत्तराखंड राज्य के लिए बिल्कुल भी स्वीकार नहीं है, इसको हम कतई स्वीकार नहीं करेंगे।
बड़ी बहस होती है ख़ासतौर पर जो पहाड़ी राज्य हैं उनमें इकॉनमी और एनवायरनमेंट के बारे में कि क्या करेंगे, कैरिंग कैपेसिटी के बारे में बात होती है, किस तरह से अर्थव्यवस्था भी ज़रूरी है और एनवायरनमेंट तो बहुत ज़रूरी है ही, पर्यावरण बहुत ज़रूरी है। इस पर लगातार डिबेट आपके राज्य को लेकर भी होती है। मैं ये कह रहा हूँ कि जो चीज़ नहीं बदली है वो ये कि लगातार भूस्खलन की खबरें आती रहती हैं, सड़कों के ढहने की खबरें आती रहती हैं। कहाँ कमी रह जाती है या पूरा डेवलपमेंट ऐसा हो चुका है कि अब उम्मीद बहुत कम है?
देखिए दिवांग जी, ये तो आपने चूँकि इस समय हम आपदाओं से जूझ रहे हैं और हर वर्ष हमको किसी न किसी रूप में उत्तराखंड में, और मैं कहूँगा कि पूरे हिमालयन रीजन में, केवल उत्तराखंड ही नहीं पूरे हिमालयन रीजन में ये <clears throat> आपदाएं किसी न किसी रूप में हमको हर साल चुनौतियाँ हमारे लिए होती हैं। हमको विकास भी हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। अगर हम विकास नहीं करेंगे तो आप समझिए कि पहाड़ों में जो पलायन की बात होती है, रोजगार की बात होती है, अन्य संसाधनों की बात होती है, वो कैसे पूरी होगी। हाँ, ये ज़रूर है कि जो आपने शब्द उपयोग में आप लाए, इकोलॉजी और इकोनॉमी, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है और इसके लिए हम लगातार इकोलॉजी और इकोनॉमी दोनों में समन्वय बनाकर हम काम कर रहे हैं। हमने इसके लिए पिछले दिनों जब कुछ शहरों में भूस्खलन की, धसाव की खबरें आई, तो हमने कहा हम उसको रोकेंगे, क्योंकि हमारे लिए पहली सबसे पहली प्राथमिकता है लोगों की सुरक्षा और सुरक्षित एक परिवेश देना, सुरक्षित वातावरण देना। ये सरकार का भी काम है और इस काम को हम प्राथमिकता से कर रहे हैं। और इसी को ध्यान में रख के इस बार हमने उत्तराखंड पहला राज्य होगा पूरे देश का तो है ही, पूरी दुनिया का, जहाँ पर जी ई पी अभी हमने यहाँ जी ई पी की शुरुआत कर दी है।
मैं ये पूछ रहा हूँ कि जैसे चारधाम यात्रा है, यात्रा में लगातार यात्रियों की संख्या बढ़ती है, आपकी जो सड़कें हैं वो उस तरीके से चौड़ी नहीं हो पाती, उतनी व्यवस्थाएं नहीं हो पाती। आप संख्या पर रोक लगाने की, जैसे वैष्णो देवी में होता है, उस तरह की कोई योजना सोचते हैं, या आपको लगता है कि नहीं, अगर मैं ये रोकूंगा तो हमारी इकोनॉमी का जो पहिया है उसकी रफ्तार कम होगी? ये एक चुनौती रहती है आपके दिमाग में, विचार में?
नहीं, देखिए ऐसा है कि हमारे लिए जो सबसे बड़ी चुनौती है वो आने वाले यात्रियों की सुरक्षा सबसे पहली प्राथमिकता है कि जो भी तीर्थयात्री, जो भी दर्शन करने वाले लोग, जो भी श्रद्धालु आ रहे हैं, उनकी सुरक्षा हमारे लिए प्राथमिकता है कि वो अपनी यात्रा उत्तराखंड में अगर करते हैं, चार धामों की यात्रा करते हैं, तो सुरक्षित आएँ और सुरक्षित वो यहाँ से जाएँ। उसी दृष्टिगत हम सारी योजनाओं को आगे मतलब चार धाम की यात्रा का नियोजन करते हैं।
जैसे कई लोग मानते हैं, जैसे जो आपकी कावड़ यात्रा है जो चलती है यहाँ से, लोग आते हैं पैदल जगह जगह से, उसमें भी एक संख्या निर्धारित हो तो और सुचारू रूप से हो। हम देखते हैं कि उसमें हर बार एक्सीडेंट्स होते हैं, उनकी झगड़े होते हैं वहाँ पर। क्या इस पर कोई सोच है आपकी इस पर?
बिल्कुल दिवांग जी, हम यात्रा प्राधिकरण का गठन कर रहे हैं और सभी लोगों से, जितने भी हमारे स्टेक होल्डर्स हैं जो यात्रा से प्रभावित होते हैं या जो लोग यात्रा करवाते हैं, उन सबके विचार लेकर, हमारे तीर्थ पुरोहित हैं, व्यापार मंडल के लोग हैं, जनप्रतिनिधिगण हैं, हक हकूकधारी हैं, उन सब से बात करने के बाद जितनी भी हमारी धार्मिक संस्थाएं हैं उन संस्थाओं के लोगों से सबके विचार लेकर हम यात्रा प्राधिकरण बनाने पर विचार कर रहे हैं, जो पूरे साल भर राज्य के अंदर जो भी हमारी यात्राएं चलती हैं वो यात्राएं कैसे व्यवस्थित हों, कैसे सुरक्षित हों, उस पर हमारा काम चल रहा है।
यात्रा की बात चली तो एक और यात्रा जो अभी हाल में हुई केदारनाथ में, केदारनाथ प्रतिष्ठा रक्षा यात्रा कांग्रेस पार्टी की, और ये कहा जा रहा है साहब वहाँ सोना था और वो गायब हो गया और उस उस पर ध्यान नहीं दिया जा रहा। इस इसको आप कैसे देखते हैं? ये तो विपक्ष है आपका, पर क्या जवाब है आपका इन पर?
एक तो देखिए, आप ये भी कह सकते हैं कि वो जो यात्रा लेकर गए थे हमारे प्रतिपक्ष के लोग, वो कहेंगे कि यहाँ पर कोई व्यवस्था ही नहीं थी। अब व्यवस्था नहीं थी तो जी वो कैसे पहुँच गए वहाँ? व्यवस्था थी इसीलिए तो पहुँचे हैं। और दूसरा, जो बार बार इस प्रकार की बातें करके, देखिए ऐसा है कि कुल तेईस किलो आ, सोना वहाँ पर जिन्होंने भी उसको आ, मंदिर के लिए दिया था, बाबा के लिए दिया था, वो आ, सोना तेईस किलो था, तो बढ़ चढ़ कर कैसे हो सकता है? ऐसी मनगढ़ंत बातें, ऐसे धामों के बारे में कहना, मैं समझता हूँ कि कम से कम जो है राजनीति अपने स्थान पर है, लेकिन बाबा के ऐसे पवित्र स्थान पर ऐसे जो है झूठ नहीं बोलना चाहिए।
एक मामला जिस पर आपको हर बार मेरे ख्याल से हर इंटरव्यू में सवाल पूछा जाता होगा, उस पर देश भर में बड़ी चर्चा भी हुई। मैं अंकिता भंडारी की बात कर रहा हूँ। उस मामले में एक विधायक थी रेणु बिष्ट, उन पर भी कार्रवाई नहीं हुई। ये मामला कहाँ अटका हुआ, क्यों इस पर इतने सवाल उठते हैं और क्यों कुछ इसका मुकम्मल जवाब नहीं आ पाता?
देखिए, मैंने बहुत बार बोला है, फिर से आपके और इस आपके शिखर समागम में दिवांग जी, आप भी अच्छे से, क्योंकि आप बहुत जगह दिल्ली में बड़ी बड़ी जगह बैठते हैं, अगर लोगों के मन में कोई भ्रांति हो तो मैं आपकी भी जो है आपको भी मैं इस घटना के बारे में ठीक से बता देना चाहता हूँ। जैसे ये घटना हुई, तत्काल पुलिस ने अपनी कार्रवाई करी और कार्रवाई करने के बाद जो भी इसके अपराधी थे, आरोपी थे, वो जेल की सलाखों के पीछे गए। तुरंत हमने महिला डी आई जी के उनके नेतृत्व में एक एस I T बनाई। उस एस I T ने सारे के सारे दस्तावेज वहाँ से एकत्र कर लिए, सारे दस्तावेज के सारी कार्रवाई की और सारे लोगों से बात करी। चाहे ये घटना बहुत ख़राब घटना थी, और उसके बाद पुलिस ने चार्जशीट लगाई है और माननीय न्यायालय में मामला चल रहा है। सरकार की तरफ से, प्रशासन की तरफ से, पुलिस की तरफ से पूरी ठोस पैरवी की जा रही है कि उन अपराधियों को जो है दंड मिलना चाहिए, जिससे कि इस प्रकार की घटनाएं देवभूमि में कोई करना तो बहुत दूर की बात, कोई इस प्रकार की घटनाओं के बारे में सोचे भी नहीं। हमारा तो ये।